Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं आपकी Science एजुकेटर डॉक्टर मुस्कान। कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है Magnet Brains में, जहां मिलती है फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। Magnet Brains में आपको किसी भी तरीके के ट्रांजैक्शन पेमेंट की कोई भी नीड नहीं है स्टूडेंट्स, क्योंकि Magnet Brains एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है। आप हमारे E-Notes एंड ई बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन जो लिंक है उसे क्लिक करके, या आप विजिट कर सकते हैं Magnet Brains की वेबसाइट को जो है W W W dot Magnet Brains dot com. जैसे ही आप Magnet Brains की वेबसाइट विजिट करेंगे, आपको क्लिक करना है Grab E-Notes पे, daily practice papers, videos, lectures, topic wise, subject wise सभी कुछ अवेलेबल हो जाएगा। एंड स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा सेशन है वो है थोड़ा ओवरव्यू सेशन, जिसमें मैं आपको सारे टॉपिक्स के बारे में बताने वाली हूँ कि अब जो नेक्स्ट चैप्टर है उसमें हम क्या-क्या टॉपिक्स कवर करने वाले हैं, कैसे कवर करने वाले हैं एंड हमारा पूरा पैटर्न क्या होगा। Is that clear? चलिए शुरू करते हैं। सो स्टूडेंट्स, ये सारे टॉपिक्स हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इंट्रोडक्शन, जिसमें हम समझेंगे कि आखिर इस चैप्टर में हमें क्या है। ये जो चैप्टर हमारा बेसिकली पूरा चैप्टर है स्पीड एंड motion का, इसमें स्पीड क्या है, क्या होता है ये, और बेसिकली कोई चीज़ ज़्यादा तेज़ स्लो, तो ये जो मैं तेज़ और स्लो कह रही हूँ ये आखिर कैसे मैंने मेजर करा। अगर मैं आपसे कह रही हूँ कि मैं भाग रही हूँ और मैं बस से कम्पीट कर रही हूँ, बस अपनी किसी स्पीड से चल रही है, मैं अपनी स्पीड से भाग रही हूँ, लेकिन फिर भी बस मुझसे पहले पहुंच जाएगी और बस मुझसे बहुत पहले पहुंच जाएगी। ये मैंने कैसे मेजर करा कि बस ने कितनी जल्दी एक डिस्टेंस को कवर कर लिया, तो ये हम क्या होता है, ये हम कैसे करते हैं, ये हम पढ़ेंगे। नाउ स्टूडेंट्स, कोई भी चीज़ स्लो है फास्ट है, ये आप कैसे बता सकते हो कि अगर मैं साइकिल का पेडल चला रही हूँ तो मुझे कैसे पता कि ये स्लो है फास्ट है? कुछ ना कुछ तो चेंज होता है उसका, कुछ ना कुछ तो इंक्रीज होता है जिससे हम ये बता पाते हैं, तो वो हम देखेंगे। उसके बाद स्टूडेंट्स, हम स्पीड कैसे कैलकुलेट करते हैं, स्पीड होता क्या है, स्पीड क्या-क्या चीज़ों में हमें देखने को मिलता है, स्पीड से हम motion कैसे चेंज कर सकते हैं, स्पीड से हम कहीं जगह पे डिस्टेंस जल्दी ट्रैवल कित-, कैसे कर सकते हैं, कितने टाइम में कर सकते हैं, ये सब चीज़ें हम देखेंगे। उसके बाद आते हैं कि टाइम को कैसे मेजर करते हैं, वर्ल्ड क्लॉक टाइम कैसे मेजर होता है, पहले पेंडुलम से कैसे टाइम आया था, कैसे पेंडुलम के एक्सेलरेशन से हमने, अ, पहले के ज़माने के जो लोग थे ना स्टूडेंट्स, वो तो ऐसा करते थे कि आज सुबह हुई, सूरज निकला तो सुबह शुरू हो गई, फिर दूसरे दिन सूरज निकला तो एक दिन खत्म हो गया, फिर महीने वो फुल मून से देखते थे कि आज फुल मून है, एक महीना कंप्लीट हो गया, पूरे साल को वो सीजन से मेजर करते थे। लेकिन अब हमने पेंडुलम के पीरियोडिक फिनोमिना को लेके हमने टाइम डेवलप करा, फिर हमने वर्ल्ड क्लॉक्स बनाई, हमने क्लॉक्स बनाए, हमने 24 आवर टाइम रखा, हमने 12 आवर्स टाइम रखा। तो ये सब चीज़ें हम कैसे मेजर करते हैं ये देखेंगे हम इसमें। फिर स्पीड को हम किस फॉर्मूला से देखते हैं वो हम देखेंगे। <coughs> उसके बाद हम देखेंगे कि डिस्टेंस और टाइम का रिलेशन क्या है। जब भी हमें टाइम और डिस्टेंस का रिलेशन या किसी भी चीज़ का रिलेशन देखना होता है, हम उसे ग्राफ में प्लॉट करके, जैसे अगर एक्स एक्सिस में हमने कुछ रखा, जैसे कि अगर हमने वाई एक्सिस में कुछ रखा और एक्स एक्सिस पे कुछ रखा, तो इनके बीच में जो रिलेशन है वो हमें पता चल जाता है ग्राफ को प्लॉट करके। Is that clear? सो ये चीज़ हम देखते हैं ग्राफ से। उसके बाद जब हमने कंप्लीट कर लिया है टॉपिक वाइज अपने सारे टॉपिक, फिर हम सॉल्व करेंगे ncert सॉल्यूशंस को। ncert सॉल्यूशंस जब हमने सॉल्व कर लिए, वहाँ पे आपको एक एक क्वेश्चन का अच्छे से आंसर मिलेगा। एंड जब ncert सॉल्यूशन सॉल्व हो गए, फिर आते हैं मेरे फेवरेट पार्ट पे, जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आपको मौका मिल जाता है अपनी नॉलेज को अप्लाई करने का। अभी तक तो बहुत सारी नॉलेज ले ली, लेकिन कितना याद रहा नहीं रहा ये आपको कैसे पता चलेगा? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करके। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में मैं आपको क्वेश्चंस दूंगी, आप मेरे साथ साथ उनका जवाब देंगे, और कहीं भी अटके तो ये समझ जाना कि वो टॉपिक थोड़ा वीक है, उसको थोड़ा स्ट्रॉन्ग करने की बारी है। तो वो आप स्ट्रॉन्ग कैसे करेंगे? आप वापस से जाएंगे, सेशंस को देखेंगे, नोट्स रिवाइज करेंगे, बुक पढ़ेंगे और फिर क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। अब क्वेश्चन सॉल्व हो गए तो फिर आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में, जिसमें इन टेक्स्ट के सारे क्वेश्चंस, ncert के क्वेश्चंस, जो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस चैप्टर में, वो हम सॉल्व करेंगे एमआईक्यू में। अब आते हैं the last part, that is complete chapter revision, जहां पे आपको पूरा का पूरा चैप्टर एक गो में मिल जाएगा। और स्टूडेंट्स, ये जो वीडियो है आप एग्जाम से एक दिन पहले या चैप्टर के ख़त्म होने के टाइम पे देख सकते हो, जिससे आपको पूरे चैप्टर में सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें एक ही बार में समझ आ जाएंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये पैटर्न रहेगा हमारे आने वाले चैप्टर के साथ। So be prepared, get ready with Magnet Brains, क्योंकि magnet brains तो पूरी फुल ऑन पावर पैक तैयारी के साथ आपके लिए लेके आने वाला है ये चैप्टर। क्या आप भी रेडी हैं? तो जल्दी से मुझे थम्स अप दिखा दो, कमेंट सेक्शन में बोल दो yes ma'am we are totally ready. और स्टूडेंट्स, इसी बात पे मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains E notes and e books भी प्रोवाइड करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन जो लिंक है आप उसे क्लिक कर सकते हैं या आप विजिट कर सकते हैं magnet brains की वेबसाइट पे, जो है W W W.
dot Magnet Brains dot com. जैसे ही आप Magnet Brains की वेबसाइट विजिट करेंगे, आपको क्लिक करना है grab e notes, daily practice papers, videos, lectures, topic wise, subject wise सभी कुछ मिल जाएगा। Magnet Brains के दोनों ही मीडियम्स अवेलेबल हैं, English medium and Hindi medium. CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, Rajasthan board, MP board के साथ साथ Magnet Brains कई और कोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे Vedic maths, crash courses and spoken English. Magnet Brains आपको Instagram, YouTube, WhatsApp, Facebook, Telegram, Twitter सभी जगह मिल जाएगा। आपको बस Magnet Brains को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। और जैसा मैं हमेशा कहती हूँ students, stay tuned, happy learning and have a nice day.